नमस्कार दोस्तों, welcome to bitcoin expert India. मैं pankaj tanwar bitcoin expert India में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हम बात करेंगे India के सबसे पुराने एक्सचेंजेस में से दो एक्सचेंज जो हैं अब बंद होने वाले हैं और India का सबसे पहला इथीरियम का एक्सचेंज बंद होने वाला है। उस बारे में हम आपको पूरी डिटेल देंगे और आपको साथ के साथ बताएंगे कि सिटी बैंक भी जो है Cryptocurrency की परचेजेज जो आप खरीदते हैं क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड से, वो भी जो है बंद करना कर दिया है। उस बारे में मैं आपको पूरी जानकारी देंगे, लेकिन उससे पहले आपको याद दिला दें, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए ताकि बिटकॉइन और Cryptocurrency से रिलेटेड न्यूज़ आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे और आप इन चीज़ों का एडवांटेज उठा सकें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों टाइम्स ऑफ India में एक न्यूज़ छपी है, उसके हिसाब से जो सिटी बैंक है वो अब अलाउ नहीं करेगा Cryptocurrency को परचेज़ करने के लिए अपने डेबिट और क्रेडिट कार्ड से। और यही बात जो है इन अ मीन वाइल जो पेमेंट कंपनीज़ हैं जैसे कि वीज़ा और मास्टर, उन्होंने कहा है कि उन्होंने जो है ब्लॉक नहीं किया है Cryptocurrency पेमेंट्स को, लेकिन उन्होंने बोला है कि आप सावधान रहिए और कॉन्शियस रहिए जब भी आप कोई परचेज़ करते हैं। दोस्तों पीछे जो है आपने सुना होगा बहुत सारे जो प्राइवेट बैंक हैं उन्होंने बिटकॉइन एक्सचेंजेस के जो है अकाउंट शट कर दिए थे, और तो इसी पे अब न्यूज़ आई है कि सिटी बैंक ने भी जो है बैन कर दिया है कि आप Cryptocurrency जो है उनके डेबिट और क्रेडिट कार्ड से नहीं खरीद पाएंगे। और आपको बता दें कि जो सिटी बैंक है वो टॉप फाइव बैंक्स में है जो India के अंदर क्रेडिट कार्ड को इशू करता है। उनका कहना है कि आरबीआई ने जो है चेताया है और जो हमारे जो फाइनेंस मिनिस्टर ने जो स्टेटमेंट दी है, तो सिटी बैंक जो Citi India है उन्होंने डिसाइड किया है कि वो जो क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड को यूज़ नहीं करने देंगे ट्रेडिंग के लिए बिटकॉइन और एनी किसी भी वर्चुअल करेंसी के लिए अपने कस्टमर को, क्योंकि जो कस्टमर्स हैं उनको प्रोटेक्शन के लिए और जो सिक्योरिटी रिलेटेड जो रिस्क होते हैं उसके अंदर इन्वॉल्व उसके लिए। लेकिन जो वीज़ा और मास्टर है उन्होंने बोला है कि हमने जो है ब्लॉक नहीं किया है Cryptocurrency का पेमेंट जो गेटवे है, क्योंकि आप सबको पता होगा जो भी पेमेंट होती है वो वीज़ा और मास्टर या अमेरिकन एक्सप्रेस के थ्रू होती है। तो उनके हिसाब से उन्होंने जो है पेमेंट्स जो है नहीं ब्लॉक करी हैं और बैंक के पास पूरा राइट है कि वो जो है ब्लॉक कर सके। अर्लियर जो है बैंक्स ने कहा था कि जो Cryptocurrency जो परचेज हो रही है वो ग्रे मार्केट के अंदर जा रही है और वाइल जो इंडियंस हैं वो क्रॉस बॉर्डर परचेज कर रहे हैं और जो जैसे रिस्ट्रिक्टेड फॉर फॉरेक्स ट्रेडिंग और फॉर स्पेकुलेशन जो है यहाँ पर अलाउ नहीं है। लेकिन जो मास्टर कार्ड है उन्होंने डिसाइड किया है और क्लासीफाई कर दिया है कि जो भी Cryptocurrency परचेज होती है वो कैश एडवांस के कैटेगरी में आएगा और जैसे आपको गुड्स खरीदने के लिए कुछ टाइम मिलता है तो उस पर आपको कोई टाइम नहीं मिलेगा और आपको जो है इमीडिएटली जो है इंटरेस्ट उस पर चार्ज किया जाएगा। तो दोस्तों इन शॉर्ट आप जो सिटी बैंक के डेबिट और क्रेडिट कार्ड से जो है आप India में Cryptocurrency को परचेज नहीं कर पाएंगे। अब दूसरी जो न्यूज़ आ रही है वो हमारे हिसाब से जो है एक सैड न्यूज़ है और आपको बता दें कि btcxindia.com और यानी कि btcx india और etherxindia जो कि टॉप टू मेजर एक्सचेंजेस में से एक हैं और बहुत पुराने एक्सचेंजेस हैं। और ईथर एक्स की अगर मैं बात करूं तो India first Ethereum exchange है, तो उनके हिसाब से जो है वो अपने ऑपरेशन जो है हॉल्ट कर रहे हैं, यानी कि स्टॉप कर रहे हैं। और उनका जो रीज़न है वो ये है कि अपने मेंबर्स के लिए जो उन्होंने एक्सप्लेनेशन दी है कि चार साल से वो btcx india को जो है रन कर रहे थे और दो साल से जो है इथीर इथीरियम का जो etherxindia जो इनका एक्सचेंज है वो चला रहे थे। और उनके हिसाब से पैंतीस हज़ार से ज़्यादा लोगों को उन्होंने सर्व किया और उन्होंने जो है इन अ मीन टाइम पचास गुना जो है बिटकॉइन को बढ़ते देखा और सौ गुना से ज़्यादा जो है इथीरियम की ग्रोथ देखी। लेकिन उनका कहना है कि बजट स्पीच जो कि हमारे फाइनेंस मिनिस्टर की थी, उन्होंने जो है डिस्करेज किया था Cryptocurrency को और उसके यूजेस को, तो उनको जो है बड़ा स्ट्रेस फील हो रहा था, उनके बिजनेस जो है काफ़ी प्रेशर के अंदर था और स्ट्रेस फील कर रहे थे। और वो ये उनका कहना है कि वो जो है इसको जो है प्रोफेशनल मैनर में ज़्यादा और लंबा नहीं चला पा रहे हैं। और इनका कहना है कि जब तक जो न्यू रूल या पूरा प्रॉपर रेगुलेशन नहीं आ जाते हैं तब तक जो है उन्होंने जो है अपना जो प्लेटफॉर्म है उसको स्टॉप कर दिया है और उनका फोकस रहेगा हंड्रेड परसेंट जो है कंसल्टेंसी पे, वर्किंग विद परमिशन ब्लॉकचेन जो भी है कि वो जैसे हिसाब से गवर्नमेंट के हिसाब से काम कर पाएंगे। दोस्तों, कंपनी का ये भी कहना है कि उन्होंने कंसल्टेंसी बिजनेस जो है अपना अप्रैल दो हज़ार सत्रह में स्टार्ट कर दिया था और उनका जो लॉन्च करने वाले हैं आप जो Sachin labs dot com on March nine दो हज़ार अट्ठारह को, जो भी ब्लॉकचेन बेस्ड एप्लीकेशन डेवलपमेंट और कंसल्टेंसी वो प्रोवाइड करने वाले हैं। और बाकी जो भी टर्म्स एंड कंडीशन रहेंगी, तो आप सबसे यही रिक्वेस्ट है अट्ठाईस तारीख तो तक इनका ऑपरेशन रहेगा, उसके बाद जो है ये इसको बंद कर देंगे। तो आप सबसे यही रिक्वेस्ट है कि अट्ठाईस तारीख से पहले अगर आपका कोई भी इसके अंदर फंड है या कोई भी आपकी Cryptocurrency है, जैसे रिपल जो है btcx india पे ट्रेड होता है और इथीरियम जो है ether x india पे होता है, अगर आपके पास वो है तो आप वहाँ से जल्दी से विड्रॉ कर लीजिए। हो सकता है बाद में आपको जो है इस पर जो है मेंटेनेंस फ़ी या कुछ और एक्स्ट्रा पे करना पड़े। तो बेटर यही रहेगा कि आप अट्ठाईस टाइम से पहले जो उन्होंने टाइम दिया है उससे पहले अपना विड्रॉ कर लीजिए ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो दोस्तों, अगर न्यूज़ देखें तो दोनों ही बहुत बुरी हैं, लेकिन मुझे एक्सचेंज बंद होने का या उनके जो ऑपरेशन स्टॉप होने का ज़्यादा दुख है, क्योंकि अगर ऑनेस्टली कहूँ तो मेरा एक्सपीरियंस इन दोनों जो एक्सचेंजेस और प्लेटफॉर्म के साथ काफ़ी अच्छा रहा और जो इनका स्टाफ है और जो इनके ऑनर हैं काफ़ी अच्छे हैं। और आ, मुझे बड़ा दुख है कि वो अपने ऑपरेशंस को बंद कर रहे हैं और कहीं ना कहीं जो इनका रीज़न है वो काफ़ी वैलिड है कि कि अभी तक कोई इस पर रूल और रेगुलेशंस नहीं है और वो चाहते हैं कि वो प्रॉपर रूल और रेगुलेशन के साथ में इस चीज़ की ट्रेडिंग में इन्वॉल्व हों। तो दोस्तों, आपके पास में अट्ठाईस तारीख तक का टाइम है, तो जो भी आप इन दोनों प्लेटफॉर्म पे अगर आपके पास में कोई फंड्स पड़े हैं या कोई आपके पास में Cryptocurrency रखी है तो आप जो है जल्दी से विड्रॉ कर लीजिए। और I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए ताकि बिटकॉइन और Cryptocurrency से रिलेटेड न्यूज़ आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे और आप इन चीज़ों का एडवांटेज उठा सकें। अभी के लिए thank you, नमस्कार, धन्यवाद।